नमस्कार, public Asia न्यूज़ में आपका स्वागत है। बड़े ही दुख के साथ बता रहे हैं कि हमारे उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री Yogi Adityanath जी, जो कि इस वक्त एक योद्धा की तरह कोरोना की जंग के खिलाफ देश के लिए अपनी लड़ाई लड़ रहे हैं, उनके पिता आनंद सिंह बिष्ट का सोमवार सुबह दिल्ली स्थित All India Institute of Medical Science में निधन हो गया। एम्स के मुताबिक सुबह दस बज के पैंतालीस मिनट पर सीएम योगी के पिता ने अंतिम सांस ली। रामायण में हमने देखा कि भगवान राम ने अपने पिता धर्म के लिए चौदह वर्ष का वनवास लिया था। उनकी मृत्यु होने के बावजूद उन्होंने पिता धर्म को प्राथमिकता देते हुए वनवास में रहे और पिता के अंतिम दर्शन नहीं कर पाए। हमारे मुख्यमंत्री राम भक्त हैं, राम के आदर्श को मानने वाले हैं और उन्होंने उसका पालन करते हुए पिता धर्म को भूल राजधर्म को प्राथमिकता दी और ये साबित कर दिया कि वो सच्चे राम भक्त हैं। राम राजा नहीं थे और इसलिए उस वक्त पिता के आदेश जो पहली प्राथमिकता थी उसका पालन करते हुए पिता धर्म निभाया और चौदह साल का वनवास काटा। यहाँ मुख्यमंत्री योगी जी जो इस वक्त प्रदेश के राजा हैं और प्रजा और प्रदेश जो इस वक्त भारी संकट से जूझ रही है उसको ना छोड़कर अपना राजधर्म निभाया और पिता के अंतिम दर्शन भी ना कर पाए। अब शव को पैतृक गांव पंचूर उत्तराखंड ले लाया जा रहा है। एम्स ने UP के सीएम Yogi Adityanath जी के पिता आनंद सिंह बिष्ट के निधन की पुष्टि कर दी है। बताया जा रहा है कि सोमवार सुबह उन्हें लाइफ सपोर्ट सिस्टम पर एम्बुलेंस के जरिए उत्तराखंड में पैतृक गांव पंचूर में शिफ्ट करने की तैयारी चल रही थी। उनकी हालत बेहद गंभीर थी। इस बीच उनका निधन हो गया। गौरतलब है कि सीएम Yogi Adityanath के पिता आनंद सिंह बिष्ट बतौर फॉरेस्ट रेंजर अपनी सेवाएं दे चुके थे। सेवानिवृत्ति के बाद से वह अपने पैतृक गांव में रह रहे थे। बता दें कि Yogi Adityanath सन्यासी होने के वजह से अपने माता-पिता से कम ही मिलते थे। पिछले एक महीने से भी अधिक समय से एम्स में भर्ती UP के सीएम Yogi Adityanath के पिता आनंद सिंह बिष्ट की हालत पिछले कुछ दिनों से गंभीर हो गई थी। उन्हें वेंटिलेटर पर रखा गया था। एम्स के डॉक्टरों के मुताबिक उन्हें किडनी और लीवर की समस्या थी। 89 वर्षीय आनंद सिंह बिष्ट की तबीयत खराब होने पर उन्हें पिछले महीने मार्च में एम्स में भर्ती कराया गया था। एक महीने से भी अधिक समय से यहां गैस्ट्रो विभाग के डॉक्टर विनीत आहूजा की टीम उनका इलाज कर रही थी। बताया जा रहा है कि रविवार को उनकी अचानक तबीयत फिर से खराब हो गई। इसके बाद से उन्हें वेंटिलेटर पर रखा गया था। इससे पहले तबीयत खराब होने पर उन्होंने पौड़ी गढ़वाल जिला स्थित जाली ग्रांट के हिमालयन हॉस्पिटल में भर्ती कराया गया था। हालत में सुधार नहीं होने के बाद एयर एम्बुलेंस के जरिए दिल्ली ले जाया गया था। कोरोना वायरस के चलते मुख्यमंत्री योगी जी पूरे नियम कायदे का पालन करते हुए सभी घर वालों को बोल दिया है कि ज्यादा लोग अंतिम संस्कार में ना जाएं। मुख्यमंत्री आदित्यनाथ जी ने आज एक ऐसी मिसाल कायम की है जिससे हमारे हर देश के नागरिक और नेता को सीख लेनी चाहिए।
उन्होंने देश सेवा को प्राथमिकता दी और कोरोना को हराने की इस लड़ाई में अपने पिता के अंतिम संस्कार में नहीं शामिल हो रहे। योगी जी ने अपनी भावनाओं को व्यक्त करते हुए कहा कि पिता को अंतिम बार देखने की हार्दिक इच्छा थी, पर देश और जनता के हित के आगे रखते हुए उन्होंने अपनी अंतिम इच्छा को भी दांव पर लगा दिया। उनके इस कर्तव्य निष्ठा को देखकर जनता को सीखना चाहिए कि वो हमारी सरकार के द्वारा कोरोना से बचने के नियमों का पालन करके अपनी कर्तव्य निष्ठा दिखाएं और प्रशासन और सभी योद्धा जो इस लड़ाई में सड़कों पर बाहर रहकर देश को और लोगों को बचाने की कोशिश कर रहे हैं, जो सिर्फ जनता के हित में है, उनको सहयोग दें। पिता धर्म को भूल राजधर्म निभाने वाले ऐसे बहादुर मुख्यमंत्री के पिता को अगर हृदय से श्रद्धांजलि देना चाहते हैं तो हमको लॉकडाउन और कोरोना वायरस से जुड़ी सभी बातों का ध्यान रखना होगा। यही उनके पिता के लिए एक सच्ची श्रद्धांजलि होगी। ताज़ा और रोचक खबरों के लिए यूं ही जुड़े रहें हमारे साथ और हाँ, हमें सब्सक्राइब करना ना भूलें। नीचे दिए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें।